दोस्तों एक बार फिर से स्वागत है हमारे ऑफिशियल चैनल में। दोस्तों इस चैनल पे आपको ऑल प्रोडक्ट unboxing का वीडियो आप लोगों को देखने को मिलता है। जैसा कि इस पे सभी प्रकार के प्रोडक्ट की unboxing एंड रिव्यू किया जाता है। तो जैसा कि आप लोगों को पता है कि इसमें मैंने आप लोगों को भोला मुनक्का से रिलेटेड काफ़ी वीडियो बताया और काफ़ी आप लोगों को जानकारी भी दी। तो आइए आज के इस वीडियो में आप लोगों को बहुत ही ज़बरदस्त जानकारी आप लोगों को देने वाला हूँ, unboxing करने वाला हूँ, रिव्यू करने वाला हूँ इस भोला मुनक्का का, जिसमें आप लोगों को ये पता चलेगा कि मात्र एक दो रुपए की गोली से आपके अपने sex power, सेक्स ज़िंदगी को कैसे दो गुना चार गुना बढ़ा सकते हैं और sex power को आप चार गुना एंजॉय कर सकते हैं। कैसे, आइए जानते हैं क्या है इसकी हकीकत, क्या है इसके अंदर ऐसा गुण छुपा हुआ। चलिए आज के इस वीडियो में जान लेते हैं। दोस्तों जैसा कि पिछले कई वीडियो में मैंने आप लोगों को बताया कि भोला मुनक्का यानी bhang khane se आपको क्या-क्या चीज़ें, क्या-क्या फ़ायदे होते हैं और क्या-क्या हानि होती है। क्या bhang khane से वास्तव में sex power बढ़ता है कि नहीं, तो चलिए आज के इस वीडियो में जान लेते हैं। तो जो लोग हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट में बताना कि वीडियो कैसा लगा और वीडियो को लाइक भी ज़रूर करें। दोस्तों अल्मेरिया विश्वविद्यालय के रिसर्चों की हाल ही में प्रकाशित एक स्पेनिश अध्ययन में पाया गया है कि bhang के उपभोक्ताओं में यौन क्रिया में सुधार होता है और वे बेहतर संभोग का अनुभव करते हैं। यानी कहने का मतलब है कि काफ़ी अच्छा सुधार होता है और कई गुना इसमें बढ़ोतरी होती है जिसका कोई अनुमान नहीं लगा सकता है। बहुत से गुना, चार गुना, दस गुना, बीस गुना, पचास गुना तक सेक्स में बढ़ोतरी होती है, sex power भी बढ़ता है। दोस्तों आपको बता दें कि bhang के नशे में संभोग का आनंद एक करोड़ गुना बढ़ जाता है, यानी कि आप जिसका अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं कि एक करोड़ गुना, और स्त्री और पुरुष की संभोग की क्षमता भी बढ़ जाती है। दोस्तों आपको बता दें कि मात्र दो रुपये में ये मिलने वाला bhang का गोला, जो कि भोला मुनक्का, आपके मार्केट में मात्र दो रुपये में पैकेट वाला मिलता है और कहीं-कहीं bhang का ठेका भी चलता है जो कि गवर्नमेंट खुद चलाती है, और वहाँ पे आपको पिसा हुआ ताज़ा bhang भी मिल जाता है, जहाँ से आप थोड़ा महंगा मिलेगा लेकिन वो पैकेट वाला है, मात्र दो रुपये में आपको मिलता है। और ये दो रुपये का bhang अगर आप खाते हैं तो पूरा नहीं खा पाएंगे क्योंकि बहुत ज़्यादा इसका पावर होता है और नशा बहुत तगड़ा होता है। इसकी वजह से आप थोड़ा सा ही इसमें आधी गोली का भी इस्तेमाल अगर करते हैं अपने क्षमता के अनुसार, तो ये जान लीजिए कि आपके संभोग करने की यानी sex power आपका कई गुना बढ़ सकता है। जैसा कि आपने लोगों को मैं बताया कि करोड़ों गुना भी यहाँ पे रिसर्च में पाया गया है कि करोड़ों गुना यह sex power बढ़ाने की क्षमता रखता है।
तो जैसा कि हालांकि करोड़ों गुना नहीं, लेकिन जितना भी बढ़ेगा आपको उतना आपका, अगर आप चाहते हैं कि अगर आपको sex power बढ़ाना है, अगर आपको सेक्स में ज़्यादा आनंद लेना है, आप ज़्यादा देर तक संभोग करना चाहते हैं, तो आप इस दो रुपये के भांग का टेक्निक आप ज़रूर अपना सकते हैं। हालांकि मैं किसी नशे का प्रचार नहीं कर रहा हूं। और भांग रह गई भांग की बात, तो भांग एक आयुर्वेदिक औषधि भी माना जाता है। काफ़ी पुरानी जड़ी बूटी है जो कि रिसर्चों में पाया गया है। दोस्तों, अगर इसका सही से इस्तेमाल करें तो ये आपके दवा के रूप में आपको शरीर के अंदर काम करता है। अगर ज़्यादा इस्तेमाल करेंगे, गलत तरीके से इस्तेमाल करेंगे, तो ये आप नशे के रूप में आप इसको इस्तेमाल करेंगे और आपके मानसिकता पर ये प्रभाव डालता है, यानी कि आपको मानसिक रोगी यानी बनाने का ये काम कर सकता है। इससे आप मानसिक रो, रोग की तरफ बढ़ सकते हैं। ठीक है, तो इसके इसके लिए आप लोगों को मैं आपको सजेस्ट करना चाहूँगा कि इसका इस्तेमाल उसी तरीके से करें जितना आपकी क्षमता हो। कहने का मतलब है क्षमता के अनुसार कि आप इसका कम डोज लें, ज़्यादा डोज लेने की क्षमता न बढ़ाएं, नहीं तो आप नशे की लत में भी पड़ सकते हैं। दोस्तों, आपको बता दूं कि सेक्स का अनुभव ज़्यादा लेना चाहते हैं तो आप इसका थोड़ा इस्तेमाल करके आप sex power को बढ़ाकर आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। बट क्या है कि आप इसका आदत न पकड़ें और ज़्यादा इसका इस्तेमाल न करें। सो दोस्तों, इसी तरह ऑल प्रोडक्ट्स से रिलेटेड, unboxing से रिलेटेड वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को एक बार सब्सक्राइब करें। नई नई जानकारी आपको प्रोडक्ट से रिलेटेड मिलता रहेगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो अच्छे लगे वीडियो को लाइक करें, कमेंट में बताएं कि वीडियो हमारा कैसा लगा। मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में एक नए unboxing के साथ। Okay, thank you.